नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं tej patta farming business के बारे में। अगर आप इस बिज़नेस में आना चाहते हैं, tej patta की फार्मिंग करना चाहते हैं, तो आपको इसमें कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा, इसमें कितना प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा, इसमें कितना जगह चाहिए, कैसा जगह होना चाहिए, और भी बहुत सारी बातें इस बिज़नेस से जुड़ी हुई इस वीडियो में हम जानेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि tej patta farming, tej patta क्या है ये तो हम सभी जानते हैं। अब इसकी फार्मिंग कैसे शुरू कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपको इस बिज़नेस में आने के लिए एक जगह चाहिए होगा जहां पे आप इसकी फार्मिंग जो है वो शुरू कर पाएँ। अब आपको जगह चाहिए होगी तो कितनी जगह कम से कम चाहिए होगी, तो देखिए पाँच बिस्वा जगह अगर आपके पास है तो आप इसमें आसानी से बहुत ही ज़्यादा मात्रा में आप tej patta का पौधा लगा के इस बिज़नेस में आ सकते हैं, इस बिज़नेस की शुरुआत कर सकते हैं और जिसका प्रॉफिट आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा। अभी देखिए क्या है कि पौधा आपको कहाँ से लेना होगा वो भी बता देता हूँ कि अगर आपने ये बिज़नेस स्टार्ट करने का सोचा है तो आपको सरकारी संस्थान से या फिर किसी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से या फिर आप किसी एग्रीकल्चर सेंटर से जाके बीज खरीद के लाके इसे खुद ही पौधा बना के उस हिसाब से भी आप जो है इस बिज़नेस को शुरू कर सकते हैं। अब आप सरकारी संस्था में जाके पौधा खरीद के ला सकते हैं, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में जाके वहाँ से पौधा ला सकते हैं, या फिर एग्रीकल्चर सेंटर वगैरह जो होते हैं वहाँ से बीज खरीद के लाइए, फिर उसे आप पौधा बनाइए और फिर उसे पेड़ बनाइए। तो आप किसी भी तरह से जो है, कहने का मतलब है आपको इसमें शुरुआत जो पहला कदम है वो है आपको ज़मीन की व्यवस्था करनी होगी, उसके बाद आपको ये पौधे खरीदने होंगे या फिर बीज खरीदना होगा और उससे पौधा बनाना होगा और फिर पेड़ बनाना होगा। सिंपल सी बात है, इसमें ज़्यादा मेहनत है नहीं और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी इसमें है नहीं। इन्वेस्टमेंट की अगर बात करूं तो पहले ही बता दूं कि आप जो पौधा खरीद के लाएंगे और जितना पौधा खरीद के लाएंगे बस उसका जो रेट है, उसका जो दाम है आपको उतना लगेगा। अगर ज़मीन आपकी खुद की है जहाँ पे आप इसकी फार्मिंग करना चाहते हैं तो फिर उसका पैसा तो आपको लगेगा नहीं। अगर आपके पास ज़मीन नहीं है और आप करना चाहते हैं और आपने सोचा कि चलो कहीं पे अगर थोड़ा सा ज़मीन ले लेते हैं, थोड़ा सा छोटा सा बड़ा सा जैसा भी, और वहाँ पे फार्मिंग करते हैं तो उसका रेंट आपको देना पड़ता है, तब फिर आपको रेंट का पैसा उसका लगता है। वरना आप खुद की ज़मीन पे अगर कर रहे हैं तो आपको कोई रेंट भी नहीं लगता है। तो सिर्फ पौधे वगैरह जो आपको लाना है उसका खर्चा, उसको आपको देखभाल करके खाद बी खाद बीज स्प्रे की दवाई ववाई जो कुछ भी फार्मिंग के रिलेटेड जो भी लगता है वो आपको जो थोड़ा बहुत खर्चा है। मेहनत भी ज़्यादा नहीं है। जब पौधा छोटा है तो थोड़ा सा ज़्यादा देखभाल करना होता है उसको टाइम टू टाइम, तो इसलिए थोड़ा सा मेहनत तब रह, रहेगा। और जब जैसे जैसे पौधा आपका बड़ा होना शुरू हो जाता है तो आपका मेहनत भी कम हो जाता है। और जब वो पेड़ बन जाता है तब तो बस सिर्फ उसको हल्का सा देखभाल की ज़रूरत होती है, बाकी ज़्यादा उसमें अटेंशन देने की ज़रूरत नहीं है।
तो इसमें मेहनत भी ज़्यादा नहीं है, आपका इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा नहीं है, जगह भी ज़्यादा नहीं चाहिए। अब इसे समझते हैं कि अगर आप इसे लगाते हैं तो इसे किस तरह से लगाना चाहिए। देखिए, अगर आपको पता है, नॉलेज है, तब तो अच्छी बात है, लेकिन फिर भी अगर बताऊं तो पौधे को जो है चार से छः मीटर की दूरी पे लगाना है, लाइन से लाइन के बीच भी दूरी आपको रखनी है, नियमित अंतराल पे आपको सिंचाई करते रहना है। तो इस हिसाब से आपको इसे ध्यान देना है और इसे बड़ा करना है। अब इसके एक पौधे की इनकम अगर देखूं तो कम से कम आपको एक पौधे से तीन हज़ार से पाँच हज़ार तक का सालाना इनकम होता है। सालाना इनकम बता रहा हूँ, आप महीने मत सोच लीजिएगा। एक पौधे से आपको तीन हज़ार से पाँच हज़ार का सालाना इनकम होता है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो आप पच्चीस पौधे आप अगर लेकर शुरू करते हैं तो आपको पाँच हज़ार के हिसाब से देखें तो एक लाख पच्चीस हज़ार का सालाना इनकम आपको देखने को मिलेगा। अगर कम के हिसाब से भी देखें, तीन हज़ार के हिसाब से भी देखें तो भी सालाना पचहत्तर हज़ार रुपये आपको कमाने मिलेगा पच्चीस पौधों के ज़रिए। तो जितना ज़्यादा आप पौधा लगा सकते हैं, जितना ज़्यादा ज़मीन आपके पास है, जगह आपके पास है और जितना ज़्यादा पौधा आप लगा सकते हैं, उस हिसाब से tej patta farming business में आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो देखिए, इसे आप पार्ट टाइम कर सकते हैं। अगर आप कहेंगे कि इसमें ज़्यादा प्रॉफिट तो नहीं है तो आप पार्ट टाइम के रूप में भी आप कर सकते हैं। सालाना अगर पचहत्तर हज़ार से एक लाख रुपए भी आपका आ रहा है तो भी फ़ायदा ही है, किसी ना किसी काम ही आएगा। और अगर आप चाहते हैं कि आपके पास बड़ी सी ज़मीन है और आप वहाँ पे बड़े लेवल पे करेंगे तब तो आपको अच्छा फ़ायदा है, आपको पार्ट टाइम की जगह फुल टाइम ही इसमें अच्छा खासा पैसा देखने को मिल जाएगा। तो वो आपके ऊपर है, आपके पास कितना ज़मीन है, कितनी जगह है, जहाँ पे किस लेवल पे आप कर रहे हैं उस पर निर्भर करेगा। तो ये बिज़नेस जो है काफ़ी फ़ायदेमंद है और ये बहुत अच्छा एक ऐसा बिज़नेस है जो कभी डूबने वाला नहीं है, क्योंकि ये जो है हमेशा चलने वाला है। एक ऐसी चीज़ है ये जो हमेशा हर देश में रिक्वायरमेंट है। देखिए, अमेरिका, यूरोप, इंडिया और भी कई देश है जहाँ इसका यूज़ होता है। इसका यूज़ सूप, दमपुख्त, मांस, समुद्री भोजन और सब्जियों के व्यंजन में किया जाता है। भारत और पाकिस्तान में इसका यूज़ बिरयानी और दूसरे मसालेदार व्यंजनों में और गरम मसाला के रूप में किचन में किया जाता है। तो साथ ही ये हेल्थ के लिए भी काफ़ी यूज़फुल माना जाता है। तो अगर आप इस बिज़नेस को स्टार्ट करते हैं तो आपको ना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लगेगा, ना ज़्यादा मेहनत लगेगा, ना ज़्यादा जगह लगेगा। आप इसे आसानी से स्टार्ट कर सकते हैं और पार्ट टाइम के रूप में भी अगर मैं कहूँ तो इसमें अच्छा खासा इनकम आप सालाना देख सकते हैं। तो कैसा लगा ये इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो देख के? अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में कोई नए आइडिया के साथ, तब तक के लिए टाटा।